दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। 26 अप्रैल को दूसरे चरण का मतदान है और दूसरे चरण के मतदान के सभी तैयारियां पूरी हो गई हैं। सभी जगह ईवीएम मशीनें वगैरह अलॉट कर दी गई हैं। कर्मचारी सब तैयार हो गए हैं, रवाना होने शुरू हो गए हैं और सभी तैयारियां लगभग कहीं पर भी कोई वैसी स्थिति नहीं है। शासन प्रशासन इतना टाइट है और ख़ास तौर से चुनाव आयोग की इतनी अच्छी व्यवस्था है कि सभी जगह शांतिपूर्ण चुनाव की पूरी पूरी संभावना है, कहीं पर भी किसी गड़बड़ होने की संभावना नहीं। अब देखिए क्या है राजनीति, किन मुद्दों पे चुनाव जा रहा। सबसे बड़ी बात है ये चुनाव मुद्दों पे जा रहा है और जिसमें जो कुछ मुद्दे बहुत ज़्यादा हावी हो गए। अब जो इनमें प्रमुख नेता हैं वो मोदी जी, Yogi जी हैं। दूसरे पश्चिम UttarPradesh का है चूँकि अधिकतर जगह उस पे जयंत जी हैं और सपा से अखिलेश जी और राहुल जी। इसमें जो राजनीतिक रूप में UP में जो सबसे सशक्त लोगों में हैं वो मोदी Yogi जी हैं, उसके बाद अखिलेश जी हैं जिनका वास्तव में जनाधार है, फिर जयंत जी हैं, उसके बाद चौथे नंबर पर राहुल जी आते हैं। क्योंकि राहुल जी की एक सीट थी, खुद ही यहाँ से पलायन कर गए थे, उनकी मम्मी भी यहाँ से पलायन कर गई, तो इसलिए Congress का अब उतना आधार नहीं रहा जो Congress का कभी गढ़ हुआ करता था। यही पश्चिम UttarPradesh आज Congress वहाँ पे सबसे बुरी हालत में है। अब देखिए कि जैसे दो दो हज़ार चौबीस का Loksabha चुनाव अपने दूसरे चरण में प्रवेश कर रहा था, भारतीय जनता पार्टी और Congress दोनों खुद को एक महत्वपूर्ण मोड़ पर पा रहे हैं। इस चरण में मध्य प्रदेश के बैतूल को छोड़ करके तथा सत्तासी निर्वाचन क्षेत्र शामिल हैं, जहां बाहरी मणिपुर सीट के चुनिंदा मतदान केंद्रों के साथ साथ एक उम्मीदवार की मृत्यु के कारण मतदान सात मई को पुनर्निर्धारित किया गया है। सत्तासी सीटों पे से भाजपा और उसके पूर्व सहयोगियों ने बासठ यानी कि इकहत्तर परसेंटेज सीटों पर कब्जा कर लिया था दो हज़ार उन्नीस में, और एक अन्य सीट पिछले आम चुनाव में उसके वर्तमान सहयोगी जनता दल सेकुलर ने जीती थी। मतलब कुल मिलाकर के तिरसठ सीटें सत्तासी में भाजपा के पास थी, जो इकहत्तर से बढ़कर के लगभग पिछहत्तर परसेंटेज सीटें जहां मतदान हो रहा है वहां पे भाजपा का कब्जा आज पिछहत्तर सीटों पे है। <clears throat> इनमें से 18 यानी एक तिहाई सीटें शुक्रवार को सत्तासी सीटों पर होने वाले मतदान में से जीती गई। केरल में Congress ने इनमें से 15 सीटें जीती हैं। भाजपा केरल में कोई भी सीट हासिल करने में विफल रही थी 2019 में, लेकिन उसने शेष सड़सठ सीटों में से बावन सीटें जीती थी, जबकि उसके सहयोगियों ने अन्य 10 सीटें जीती। जनता दल यूनाइटेड और शिवसेना ने चार चार सीटें जीती, दो निर्दलीय उम्मीदवार भी जीते जिन्हें भाजपा ने समर्थन दिया था। राणा इस बार अमरावती से बीजेपी के आधिकारिक उम्मीदवार हैं। उस हिसाब से आप देखिए कि शिवसेना पहले से काफ़ी टूट चुकी है, कई टुकड़ों में, एनसीपी कई टुकड़ों में है, और जो अमरावती की सीट है वो अब राणा भाजपा से लड़ रही हैं। तो आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि सबसे बड़ी जो बात है कि 87 में 62 सीटें इनके पास 63 थी, आज बाकी जो सीटें थी वहाँ पे आज बीजेपी फाइट कर रही। केरल में पहले एक भी सीट नहीं जीती थी, एक भी सीट फाइट नहीं कर रही थी। आज की डेट में केरल में चार पांच सीटें फाइट कर रहे हैं। आपको एक चीज़ और क्लियर कर दें, जब बंगाल पे विधानसभा चुनाव हुए थे तो फर्स्ट राउंड पे जो फर्स्ट फेज की वो हुआ, हुई है voting, उसमें बीजेपी पूरा पूरा लगभग 90 परसेंटेज जीती थी फर्स्ट फेज में। इसके बाद second phase, third phase, fourth phase में बीजेपी पिछड़ी बंगाल में। ये पोजीशन आज यहाँ पर ये पोजीशन है कि बीजेपी का जो फर्स्ट फेज लड़ी है वहाँ बीजेपी थी नहीं, बहुत कमज़ोर थी। जैसे तमिलनाडु में एक भी नहीं थी, वहाँ पे बीजेपी लड़ गई। अब ये बीजेपी के लिए बेनिफिट है, अगर बीजेपी फर्स्ट फेज में जहाँ पे नहीं, अगर वहाँ जीत करके आती है, जैसा अभी तक का रिकॉर्ड रहा, अभी तक के जो फर्स्ट फेज में बीजेपी लगभग हर जगह लड़ी है, जबकि पहले लड़ने की पोजीशन, आज यही पोजीशन है कि जो सत्तासी सीटें हैं, सत्तासी में सत्तासी जगह बीजेपी लड़ रही है। दूसरा कम्युनिस्ट जो है वहाँ पर काफ़ी स्ट्रांग हुआ है केरल में। मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे वायनाड है, वायनाड में राहुल खुद मान रहे हैं, Congress मान रही है कि वहाँ कांटे की टक्कर है। कांटे, चूँकि कम्युनिस्ट में राजा जी की वाइफ लड़ रही हैं, उनकी काफ़ी कम्युनिस्ट पूरी ताकत से लगा हुआ है। तीसरा तिरुवनंतपुरम में खुद शशि थरूर कह रहे हैं कि मैं बड़ी इस समय संघर्ष में हूँ, Congress भी मान रही है। तो तमाम सीटें ऐसी है कि इसमें वास्तव में ज़बरदस्त फाइट है। कुल मिलाकर भाजपा की मजबूती दिखती है, चूँकि मेन वजह है। अब देखिए क्या पोजीशन है। मांड्या में बीजेपी अपने सहयोगी जनता दल सेकुलर के एच डी कुमार स्वामी के समर्थन दे रही है।
गठबंधन के हिस्से के रूप में जद एस हसन से चुनाव लड़ रही, जिसे पार्टी के प्रज्वल रेवन्ना ने 2019 में जीता था और कोलार में भी एक सीट जिसे भाजपा ने पाँच साल पहले जीती थी, लेकिन जद को आवंटित कर दी। कर्नाटक की 11 अन्य सीटों की तरह ही तीन सीटों पर 26 अप्रैल को चुनाव होगा। महाराष्ट्र की आठ सीटों पर हुए मतदान में से भाजपा ने तीन और सहयोगी शिवसेना ने चार सीटें जीती थी। चारों में से केवल परभणी सांसद ही शिवसेना यूबीटी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। अन्य तीन एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली सेना में हो गए। अब आप देखिए कि जहां से बीजेपी नहीं जीती थी, आज उनके सांसद शिवसेना वाले बीजेपी में और एनसीपी वाले बीजेपी में, दूसरी जो राणा थी वो भी महाराष्ट्र की बीजेपी में और जन, जनता दल के कर्नाटक में वो बीजेपी के साथ है। तो ये एक चीज़ है, अगर कर्नाटक विधानसभा में अगर दोनों लोग संयुक्त रूप से लड़ते तो Congress वहाँ नहीं आ सकती थी। इसलिए बीजेपी ने जो सबसे बड़ी अपनी जो किया है, एंटी इनकम्बेंसी जो थी वो बीजेपी ने प्लस कर ली है, जो सबसे बड़ी बात आ रही इस चुनाव पे। अब देखिए, बहुत छोटा सा एग्जाम्पल आपको हम दे रहे हैं कि बीजेपी ने किस तरह से अपने को, हकीकत ये थी कि बीजेपी से पहले जाट बहुत नाराज़ था, किसान नाराज़ था। एक योजनाबद्ध तरीके से इंडी गठबंधन ने बहुत अधिक मेहनत करके तन मन धन लगा करके, तन मन धन लगा के पहलवानों को उस्काया, किसानों को उस्काया और ये आंदोलन चलाया। उसके पहले भी चलाया, इस बार भी चलाया। और आंदोलन चलाने के बाद ये स्थिति हुई कि वास्तव में कुछ वोट बीजेपी के खिलाफ फुल्ली हो गए थे, जाट, किसान और एंटी इनकम्बेंसी आ गई थी। परंतु कुछ ऐसा हुआ कि बीजेपी की इतनी बड़ी व्यूह रचना रही जिसमें आपको बताना है आज की डेट में एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। उसकी वजह रही जाट में इन्होंने चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न दे दिया और बगैर कहे दिया, तो उससे क्या हुआ, जाट जो अब क्या कह रहा पश्चिम UttarPradesh में और सब जगह कि भाई मैं तो जाट हूँ, मेरे चरण सिंह को दिया, मैं उनके, वो कुछ सुनना ही नहीं चाहता। दूसरा किसान, किसान इधर आपको बताना है कि इन्होंने योजनाबद्ध तरीके से क्या किया है, इनके जो निगेटिव वोट थे खास तौर से सैनी, गुजर, जाट, सैनी को इन्होंने चीफ मिनिस्टर बना दिया हरियाणा में। मैं आपको क्लियर कर दूं, राजस्थान में, हरियाणा में और पश्चिमी UttarPradesh में और तमाम जगह सैनी बहुत अच्छी तादाद में, बहुत अच्छी तादाद में। भूदान आंदोलन में सबसे बड़ा त्याग और महात्मा गांधी के आंदोलन में सबसे बड़ा त्याग सैनियों का रहा है। ये बात हम लोग नहीं, ये बात विनोबा भावे भी कहते थे, ये बात एक बार महात्मा गांधी ने कहा था और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने भी कही थी। बीजेपी ने उस चीज़ को समझा, सैनी को चीफ मिनिस्टर बना दिया। अब क्या है कि इन्होंने किस तरह से, आप देखिए क्या है कि इन्होंने यहाँ किसान यूनियन भारती में, उसमें महेंद्र सिंह जी और ख़ास तौर से, से चौधरी महेंद्र सिंह जी और महेंद्र सिंह जी और देवेंद्र कुमार त्यागी, इनको सक्रिय किया। नेशनल रूप से सभी किसान यूनियन से मिले। आज की डेट में भारतीय किसान यूनियन के ये अध्यक्ष हैं देवेंद्र देवेंद्र कुमार त्यागी। और वहीं पे आपको बता रहे चौधरी महेंद्र सिंह जी जो हैं वो हैं। इन्होंने हर गांव में जाके किसानों को एक किया। आज की डेट में UP में किसान जो है वो भाजपा के अगेंस्ट में नहीं है, ताजुब ये अगेंस्ट में नहीं, और जाट अगेंस्ट में नहीं, सैनी अगेंस्ट में नहीं, गुजर को इन्होंने बहुत हद तक एडजस्ट कर लिया। ये मेन वोट थे। चौथा क्या है कि मुस्लिम जो था वो भी इनके निगेटिव था और एंटी इनकम्बेंसी में इनके लिए सबसे बड़ा मतलब इनके लिए एक फैक्टर था। आज आपको बताना है कि मुस्लिम आरक्षण वाली बात से इधर क्या हुआ कि अखिलेश के और आजम खां के डिस्प्यूट हुए और जितने भी ये पश्चिम UttarPradesh के ज़िले हैं इनके मुख्य नेताओं से अखिलेश के पर्सनल डिस्प्यूट हो गए। उसका बेनि उसका आपको बताना है कि बेनिफिट बीजेपी को बोला। इधर मुस्लिम आरक्षण की बात जो है ये राशिद अल्वी ने, खड़गे जी ने व Congress के नेताओं ने उठाई। उसका बेनिफिट किसने ले लिया? उसका बेनिफिट मोदी जी ने ले लिया। लगातार उसमें मुस्लिम आरक्षण पे बोल करके आज की डेट में मुस्लिम आरक्षण बहुत बड़ा मुद्दा हो गया। वो पश्चिम UttarPradesh में सबसे ज़्यादा वो चल रहा। तो आप ये देख सकते हैं कि किस तरह से देवेंद्र कुमार त्यागी को इन्होंने इन्होंने नड्डा जी आए, नड्डा जी ने आ करके उनको बाकायदे वो सम्मानित किया और सब जगह कार्यक्रम में एक एक गांव में गए। इधर Yogi जी और योगेंद्र ये, ये देवेंद्र कुमार त्यागी जी और महेंद्र सिंह वगैरह। तो किसानों का, जाटों का, गुजरों का, त्यागियों का ये सबसे बड़ा यहाँ पे गढ़ है। और इन्हीं में आपस में झगड़ा होता था और इन्हीं को सब इन्होंने एक कर लिया। तो इन जो एंटी इनकम्बेंसी थी बीजेपी के अगेंस्ट में वो समाप्त कर ली है बीजेपी ने। अब कौन जीतेगा ये तो बात की बात है, मगर इसमें कोई शक नहीं कि किसी पार्टी ने इतने कम समय पे एंटी इनकम्बेंसी को बैलेंस किया, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। अब देखिए कि आसाम में पांच सीटों पे चुनाव हो रहा है। बीजेपी इसके पहले चार सीट जीती थी और Congress एक सीट जीती थी। आज की डेट में पोजीशन जहां पर Congress जीती थी वहां पर आपको बता रहे हैं मोस्टली Congress के लीडर विश्वजीत शर्मा की वजह से बीजेपी में चले गए, बीजेपी में चले गए। दूसरी बात, वहां पे Congress का क्या हुआ, वहां पे आम आदमी पार्टी भी अपना कैंडिडेट लड़ाना चाहती थी आसाम में, परंतु केजरीवाल जी जब जेल जाने लगे तो उसके पहले अपने बचाव के लिए उन्होंने Congress से समझौता कर लिया। ये फैक्टर यहाँ पे Congress के लिए उल्टा पड़ गया। तो आप पार्टी के जो कार्यकर्ता वो उल्टा बीजेपी के सपोर्ट में चले गए।
दूसरी आपको बताना है, आसाम के बाद बिहार में पाँच जगह है, उसमें चार जगह जेडीयू थी, चार जगह जेडीयू थी, एक जगह Congress थी। Congress बिहार में काफ़ी वीक पोजीशन में है और जेडीयू चार जगह थी, तो चारों जगह पर इधर मनीष कश्यप के पहुंच जाने से और नीतीश कुमार और बीजेपी के एक साथ आने से और मनीष कश्यप के जुड़ने से, प्रशांत किशोर के अलग अलग एक अपनी वो बना लेने से आज की स्थिति है कि बिहार में भी बहुत ही आप समझ लीजिए कि कांटे की टक्कर है। दूसरा छत्तीसगढ़ में क्या था कि अभी तक बीजेपी वहाँ नहीं थी, स्टेट गवर्नमेंट में बीजेपी की संभावनाएं नहीं लग रही थी जब चुनाव हो रहा था, नहीं लग रहे, मगर बीजेपी वहाँ से जीत करके आई और ज़बरदस्त बहुमत से जीत के आई। आज की डेट में बीजेपी के वहाँ पर स्थिति काफ़ी स्ट्रांग है क्योंकि विधानसभा बहुत अधिक बहुमत से जीते हैं। कर्नाटक में आपको बताना है, जनता दल और बीजेपी के मिलने से इनकी एंटी इनकम्बेंसी जो विधानसभा में हुई थी वो ख़त्म हो गई है बीजेपी की। और सबसे बड़ा मुद्दा वहाँ पे मुस्लिम आरक्षण हुआ। मुस्लिम आरक्षण का मोदी जी ने जिस मुद्दे को किया है वो बीजेपी के फेवर में जा रहा। कर्नाटक में इनका वोट जो है गया हुआ वोट वापस आ गया। अब केरल की आपको बता रहे हैं, केरल में खुद सरूर साहब, थरूर साहब मान रहे हैं <clears throat> और Congress वहाँ मदद, Congress खुद महसूस कर रही कि वहाँ पे हमारी सारी सीटें फंस रही हैं पंद्रह की पंद्रह। एमपी में भी यही पोजीशन है। एमपी में चूंकि यादव वोट उनको बीजेपी के साथ चला गया, काफ़ी वोट चला गया है। महाराष्ट्र में जो अपोजिट का था शिवसेना वो टूट गई है, वो सब बीजेपी के साथ है। राजस्थान में बीजेपी की सरकार हो गई। त्रिपुरा में बीजेपी का ही एक तरफा होल्ड है। और UP की जो आठ सीटें हैं उनकी आप देख लीजिए क्या पोजीशन है, चूँकि एंटी इनकम्बेंसी नहीं रही, जाट गुजर इनके साथ चला गया, त्यागी टोटल खुल करके आ गया। आपको बताना है कि ग्रेटर नोएडा में एक त्यागी का अभी एक कांड हो गया था बीजेपी लीडर, तो त्यागी नाराज़ था। अब त्यागी जो है इनके साथ प्लस हो गया और प्लस होने के से क्या हुआ कि काफ़ी मजबूत पोजीशन में हो गए, ख़ास तौर से देवेंद्र कुमार त्यागी और महेंद्र सिंह जैसे लोगों के जुटने से। आज की डेट में ये पोजीशन है कि बीजेपी इन पूरी 87 सीटों पे हर जगह फाइट कर रही, और जगह कहीं सपा कर रही, कहीं बसपा कर रही, कहीं Congress कर रही, कहीं कोई निर्दलीय कर रहा। तो कुल मिला के बीजेपी हर जगह है फाइट में, और से और जो है वो टुकड़ों टुकड़ों में। आगे जनता के ऊपर है कि क्या होता है, ये पाँच जून को ही पता चलेगा। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।